बोले श्री Prannath प्यारे की जय। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री Prannath, सखी जीवन हमारो होए। श्री महामति कहे साथ जी, भया चर्चा का बखत। अब तुम सुनियो चित दे, लाल आगे आए बैठे इन तखत। लाल आगे आए बैठे इन तखत। इन समय यहाँ दिन बाईस रहे साथ मीने। फिर नजर करी धाम को, साथ छोड़े इन समय। साथ छोड़े इन समय। साथ को इन समय कछु नहीं पहचान।
सभी संसार को प्रणाम। आज बीतक के ग्यारहवें दिन हम सब लोग यहाँ पे मौजूद हैं। सब लोग यही चाहकर हम यहाँ पे आते हैं कि हमें कुछ सुख और आनंद का अनुभूति हो और सुख हमारे हृदय पे स्थापित हो जाए। कईयों का प्रश्न ये हो सकता है कि खुशी क्या है, सच्चा सुख क्या है। तो आज जिस सुख के विषय में हम खोज और तलाश करते हैं, क्या वो सुख है? क्या जो हृदय के अंदर जिस धारा को बहाते हुए हम चाहते हैं कि उस अखंड सुख की ओर हम चलें, क्या उस सुख के प्राप्ति हम कर पा रहे हैं या नहीं? आज संसार के लोग संसार के वस्तु में ही रमने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस सुख से सिर्फ अंतिम में जलन मिलती है, ना कि सुख। लेकिन वो सुख और आनंद की जो विषय में हम बात करने जा रहे हैं, कोई पूछता है कि सुख क्या है तो हम क्या बताएंगे? हम इतना ही कह सकते हैं, जिस प्रकार से एक मीठा कोई मिठाई है वो मीठा होता है उतना हम बता सकते हैं, लेकिन जब तक वो मिठाई नहीं खा लेता उस सुख का उसको अनुभूति नहीं हो सकता। उसी प्रकार से आज मानव ये प्रश्न करता है कि खुशी क्या है, वो अखंड सुख क्या है, लेकिन जब तक वो उस धारा पे, उस ज्ञान पे और उस साधना पे आगे नहीं बढ़ेगा, तब तक वो जिस प्रकार से इस अखंड सुख का ज्ञान वाणी और बीतक के द्वारा कहा जा रहा है, वो अखंड ज्ञान का वो मीठापन हमारे अंदर वो नहीं आ सकता। आज 22 दिन तक स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी अपने आत्मा को अब क्या कर रहे हैं, वो वही मिठाई देने के प्रयास कर रहे हैं और कह रहे हैं कि तुम अब इस रास्ते पे चलते हुए तुम्हें वो चीज़ पाना है जो सब संसार के लोग चाहते हैं। लेकिन वो एक समय था, एक दौर था जहाँ पे फरामोशी का आवरण छाया हुआ था। भले ही 1712 में स्वयं उसी समय जब स्वयं धाम धनी देवचंद्र जी के अंदर से अंतर्धान हो गए, परंतु स्वयं मिहिरराज जी के तन के अंदर वो प्रवेश कर चुके। लेकिन आज मिहिरराज जी को इस विषय में पता नहीं, आज ये उनको पता नहीं कि मेरे अंदर से ही ये पूर्णतया से लीला करेंगे। 17 से 12 का वो समय है और धीरे-धीरे करते हुए अब जब ये लीला चलती है आगे, तब वहाँ पे सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी वहाँ पे नहीं है, बिहारी जी हैं, बालबाई हैं और अनेकों सुंदर साथ हैं जो वहाँ पे आए हुए हैं। कई कई सुंदर साथ तो स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी के धाम गमन में भी नहीं आए, जो सदगुरु के साथ उस परम धाम तक जाने का वादा किया था, आज उनके धाम गमन में वो नहीं आए। उनको वो रिश्ता के विषय में, वो संबंध के विषय में वो भूल गए। तो उस प्रकार से जब धाम गमन का वो लीला हो जाती है, लेकिन संसार तो चलती ही रहती है, चाहे कोई भी यहाँ से चले जाए, लीला होना ही है। तो इस प्रकार से अब वहाँ पे एक स्थिति पैदा होती है। सुंदर साथ जो चमत्कारपूर्ण लीला के द्वारा धनी श्री देवचंद्र जी से जुड़े हुए थे, अब वो आना बंद कर देते। उनको सिर्फ ये इच्छाएं थी कि श्री कृष्ण जी स्वयं दर्शन देते थे, इसीलिए मैं वहाँ पे जाना चाहिए। अब तो स्वयं धनी ही विलीन हो चुके हैं, तो हम किससे मिले। तब वहाँ पे अब सुंदर साथ बिछड़ गए, वहाँ पे सुंदर साथ आना बंद हो गए। तब बालबाई जी को दुख होता है कि ये जो सुंदर साथ थे पहले तो थोड़ा बहुत भी आते थे, लेकिन आज वो भी नहीं है। तब क्या किया जाए, यही सोचकर वो चाहते हैं कि बिहारी जी को कहें, लेकिन बिहारी जी इतना सक्षम नहीं है, वो उनको भी पता है। इसी कारण से अब वो मिहिर राज जी के पास जाते हैं और मिहिर राज जी से ये बातें करते हैं कि किस प्रकार से अपने सुंदर साथ को जोड़ा जाए, किस प्रकार से उनको उस परम धाम के पथ पर चलाया जाए। तब जाकर मिहिर राज जी यही कहते हैं कि ठीक है, जिस प्रकार से आप कह रहे हो कि गादी में जो रहेगा वो नस्ली पुत्र ही होना चाहिए, इसीलिए मैं भी यही चाहता हूँ कि बिहारी जी भी वो गादी पर बैठें। कहने का तात्पर्य यहाँ पे हम देखें, मिहिरराज जी को स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी ने कह दिया था कि तुम्हारे अंदर तन से ये लीला होने वाला है, लेकिन वही मिहिरराज जी हैं जो आज कह रहे हैं कि उस गादी पे स्वयं बिहारी जी को बैठा दो। प्रश्न कभी कभार ये उठ सकता है कि उसी समय क्यों स्वयं मिहिरराज जी उस गादी पर नहीं बैठ गए, क्यों उन्होंने वो लीला नहीं किया और उसी समय में जागृति क्यों नहीं बैठा दिया। लेकिन पट पहर खाए चिकना, हेम जवेरे सिंगार, हक लज्जत आई मुमिनो तीन दूनी करी मुर्दा। जो संसार में रमना चाहते हैं वो खाने पीने और श्रृंगार करने में लगे रहते हैं, लेकिन जिसको हक का लज्जत आ गया, जिसको परमधाम की इच्छा जाग गई, उसको उस खाने पीने और श्रृंगार से कोई लेना देना नहीं होता। उससे सिर्फ फर्क पड़ता है कि धाम धनी से मैं कैसे जोड़ूं, धाम धनी और मेरे सुंदर साथ को मैं कैसे जगाऊं। तो इस प्रकार से मिहिरराज जी अंदर से सोचते हैं और बिहारी जी को उस गादी में बैठाने के लिए तैयार होते हैं। एक प्रतीक के रूप में एक गादी है और गादी पे बिहारी जी को बैठाने से यदि सुंदर साथ इकट्ठा होते हैं तो मैं ये करने के लिए तैयार हूँ। तब जाकर बालबाई जी को कहा जाता है कि इस समय पे अब सुंदर साथ को बुलाया जाएगा। यहाँ पे प्रसंग आता है।
संवत सत्रह सौ बारोत्तरे आसो महीने में।
तो आसोज महीने है, 1712 का समय है। उस समय पे अब जब सब सुंदर साथ बिखर चुके हैं, इकट्ठा करने के लिए बुलाया जाता है। बुलाते समय वहाँ पे चर्चा होती है, चर्चा में ज्ञान की बातें सुनाई जाती है, लेकिन फिर भी सब सुंदर साथ को ये पता है कि उस तन से जो मिहिरराज जी का है उसी तन से लीला होना है और उसी तन के द्वारा स्वयं Prannath जी के ज्ञान अवतरित हो रहा है। लेकिन फिर भी Prannath जी के एक लीला है जहाँ पे अब मिहिरराज जी कहते हैं कि बिहारी जी को ही आपको स्वयं Prannath जी मान के चलना होगा, आपको गाधी में जो बिठाया गया है उसके स्वरूप को पूजना होगा, तब जाकर स्वयं मिहिरराज जी प्रथम बार वहां पे झुकते हैं। स्वयं आगे बढ़ने के बाद अब सुंदर साथ वहां पे कुछ नहीं कह पाते। मिहिरराज जी हैं जो परमधाम की आत्मा है। हमें क्या कहा जाता है, परमधाम की आत्मा कैसे होना चाहिए?
दूसरे के प्रति किस प्रकार से रहना चाहिए, ये कहा जाता है कि हमें रेणु के समान रहना चाहिए। हमें कभी भी अपने अहम भाव में ये नहीं दिखाना चाहिए कि हम कौन हैं, किस प्रकार से हम इस संसार में रहें। लेकिन आज मिहिर राज जी ने वो साबित कर दिया, उस वाणी के चौपाई को सिद्ध किया है कि स्वयं परमधाम की आत्मा है, स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी की आज्ञा है, फिर भी अपने आप को उस बिहारी जी के नीचे गिराते हुए उन्होंने अपना आदर पूर्वक वो सिर झुकाते हैं और अपनी जो महिमा है उनको बढ़ाते हैं। तो इस प्रकार से सब सुंदर साथ भी इसी लय पर लग जाते हैं। वहाँ पे चर्चा प्रारंभ होती है, रसोई होती है, अनेकों प्रकार से माहौल बनाना पड़ता है। सुंदर साथ को आज यदि सिर्फ चर्चा के लिए सुनने के लिए बुलाया जाए तो कोई भी सुनने ना आए। यदि उनको खाने पीने के लिए वहाँ पे नहीं दिया जाए तो लोग इकट्ठा ना हो। स्वामी जी हमेशा यहाँ कहते रहते हैं कि यदि इस आश्रम पे चाय ना मिले तो कितने सुंदर साथ जी यहाँ से चले जा चुके। तो इस प्रकार से जो सिर्फ खाने पीने के लिए भी सही, लेकिन उन्होंने अब वहाँ पे वो चीज़ें किया जो सुंदर साथ इकट्ठा हो सके। तो इस प्रकार से अब धाम धनी वहाँ पे सब सुंदर साथ को जोड़ते हैं और जोड़ने के बाद धीरे-धीरे अब वहाँ पे संख्या की वृद्धि होती है। अब फिर भी लेकिन वो रस बिहारी जी के पास नहीं जो होना चाहिए। वो चर्चा तो करते हैं लेकिन किस चीज़ का? इसी संसार का, इसी मोह और माया का। और इतना कहते हैं कि इस मोह और माया से छुटकर परमधाम जाना चाहिए। लेकिन लोग क्या देखेंगे और लोग क्या सोचेंगे उनको कोई परवाह नहीं। वो करते हैं तो चर्चा, लेकिन आचरण में वो नहीं लाते। आचार्य उसको कहते हैं जो सिर्फ प्रवचन ना देते हुए खुद के अंदर भी वो शब्द लाए, वो आचरण करे, तब जाकर किसी को हम आचार्य कह सकते हैं। यदि वो ही स्वयं आचरण में ना हो तो उसको आचार्य कहना कलंकित रूपी बात हो जाएगा। तो इस प्रकार से जब बिहारी जी वहाँ पे जो बात कहते हैं वो दिखाई नहीं देता, तब सुंदर साथ उनके चरण कमल पे जाने के लिए तैयार नहीं होते। फिर भी एक दर्द है मिहिर राज जी के अंदर, इसीलिए अब वो क्या करते हैं, चर्चा जो सुन के आते हैं सुंदर साथ को इकट्ठा करते हैं। अब जाकर वो परम धाम की चर्चाएं सुनाना शुरू करते हैं। जो रस मिहिर राज जी के अंदर है वो किसी के पास नहीं, इसीलिए अब स्वयं सुंदर साथ भी खुश होते हैं और उनके चर्चा में मग्न होकर परमधाम की ओर वो अपना नज़र फिराते हैं।
गोविंद भेड़े के काम में उहाँ ही खबरदार।
तो हम सबको पता ही है कि ये संसार है और इस संसार में चर्चा और सुंदर साथ को इकट्ठा करना है तो थोड़ा बहुत धन लग ही जाता है। तो जो धन यदि सुंदर साथ के घर से ना आए या गृहस्थ परिवार से कोई ना दे तो संस्था कभी चल नहीं सकता। संस्था चलता है तो गृहस्थ के एक परिश्रम से और दान से, जिसके द्वारा अनेकों कार्य हो सकते हैं। तो उसी प्रकार से आज मिहिरराज जी यही सोचते हैं कि सुंदर साथ को जिस प्रकार से हम बुलाते हैं, इकट्ठा करते हैं, लेकिन इससे कोई सफलता इतना नहीं मिल रहा, इसीलिए अब हमें क्या करना चाहिए। अब एक बड़ा सा आयोजन करने के बाद ही हम सुंदर साथ को इकट्ठा करके उस परमधाम की लीला की बात कर सकते हैं। अब इसीलिए वो धन कमाने के विषय में सोचते हैं, तब जाकर यहाँ पे गोवन, गोविंद भेड़ा की जो बात कही गई है, इसीलिए कहा गया, क्योंकि गोविंद भेड़ा क्या है, एक भूत का एक मंडली बताया जाता है जहाँ पे वो बाजार लगाता है और बाजार में अनेकों अच्छे अच्छे सामान दिखाई देते हैं। जो हम इच्छा करते हैं अपने मन से, वही वहाँ पे दृश्य दिखाई देता है। और यदि कोई मोहित होकर उसको छूता है और लेने की कोशिश करता है तो वो भी क्या बन जाता है, उसी गोविंद भेड़े के मंडली में समावेश हो जाता है। तब यहाँ पे एक दृश्य दिखाई देता है जो मैंने भी एक बार सीरियल पे देखा था। गोविंद भेड़ा के जो मंडली है वो बाजार लगाते हैं, बीच में से तीन साधु गुजर रहे हैं। तीन साधु में पहले वाले साधु हैं ब्रह्म सृष्टि, द्वितीय साधु है ईश्वरी सृष्टि और अंतिम साधु है जीव सृष्टि। पहले जो साधु ब्रह्म सृष्टि है वो सिर्फ सीधा देखता है और इधर उधर बिना देखे वो निकल जाता है। लेकिन ईश्वरी सृष्टि है जो देखता है बाजार में अच्छे अच्छे सामान तो है, लेकिन जो आगे ब्रह्म सृष्टि जा रही है उसी का रास्ता के पग में जाने से ही मुझे क्या मिलेगा, वो अखंड सुख मिलेगा, इसलिए वो भी पार हो जाती है। लेकिन जो जीव सृष्टि है वो चाहती है कि मैं अखंड सुख तो पाऊं, लेकिन वो गोविंद भेड़े के जो बाजार में सामान दिख गया, अब वो हाथ लगाने की कोशिश करता है और छूते ही वो भी उसी में समावेश हो जाता है। कहने का तात्पर्य यही है कि जो हम यहाँ पे हैं, जो हमारी आत्मा है, वो कहाँ पे मोहित हो रही है। ये संसार है, ये क्या है? ये गोविंद भेड़ा है। ये गोविंद भेड़ा का बाजार है और इसमें क्या-क्या दिखाई देते हैं। जो आप इच्छा करते हो संसार के, ये हर चीज़ यहाँ पे है, चाहे माया की चीज़ हो, चाहे धन हो, चाहे प्रेम की चीज़ हो, तो इस प्रकार से हमें लोभ दिखाया जाता है माया के द्वारा, और माया में जो यदि भूल जाए तो वो क्या बन जाता है, गोविंद भेड़ा के मंडली बन जाता है। लेकिन वो ब्रह्म सृष्टि है, जब उनको ये Tartam-Vani मिल चुकी है तब वो क्या करते हैं, निस्दिन ग्रहियो प्रेम से युगल स्वरूप के चरण, सिर्फ वो चरण को ही देखते हुए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के बाद वो ना इधर देखते हैं ना उधर, तब जाकर वो इस दुनिया से योग माया के ब्रह्मांड को एक साथ उछलते हुए उस परमधाम तक पहुंच जाते हैं। तब जाकर वहाँ पे मिहिरराज जी यही सोचते हैं कि मैं तो ब्रह्म सृष्टि हूँ, मेरा जो कार्य है वो तो स्वयं सुंदर साथ के लिए है, तो ये जो गोविंद भेड़ा के जो मंडली है वो मुझे कुछ नहीं कर सकती। तो इस विश्वास के साथ अब वो बिहारी जी के पास जाते हैं, बिहारी जी को यही कहते हैं कि मुझे सुंदर साथ की सेवा करना है। तो इसीलिए अब वो रोजगार करने के लिए जाते हैं जामनगर के वजीर के पास, तब जाकर वो वहाँ कार्य करने लगते हैं।
कछु न पीछा देखियो करते खर्च मिने साथ।
तब जब वो कार्य शुरू करते हैं, सब हमको पता ही है कि वजीर होना उस समय की बात है, कितना धन वो कमाते थे। उस समय हर कोई यही चाहता था कि मैं अपने सुंदर साथ के लिए कुछ करूं, लेकिन मिहिरराज जी वो ऐसे शख्स हैं जो ज्ञान के चर्चा तो करते ही थे, लेकिन अब सुंदर साथ होने के नाते वो पुरुषार्थ भी कर रहे हैं और कर्म भी कर रहे हैं। वो अब बिहारी जी के चर्चा सुनने के लिए सुबह सुबह चार बजे उठकर वो प्रणाम करने के लिए जाते हैं, चर्चा सुनते हैं, काम के लिए आते हैं, फिर से रात में वो उस सुंदर साथ को फिर से चर्चा सुनाते हैं। तो इस प्रकार से इतना मेहनत करते हुए अब जितने महीने बीत गए, जितना धन उन्होंने कमा लिया, उस धन के बदौलत अब एक सुंदर साथ को चयन किया जाता है और बिहारी जी, नागजी भाई तथा अनेकों सुंदर साथ के लिए वस्त्र तथा आभूषण जोड़ा जाता है, जिसके कारण वो खुश हो सके और जिसके कारण सुंदर साथ को और आगे बढ़ाया जा सके, जिससे स्वयं धामधनी भी खुश हो जाए। तो इसीलिए वो हर चीज़ जोड़ रहे हैं, जैसे खाने पीने का सामान, लत्ते कपड़े का सामान। तो अब वहाँ पे फिर से ये चीज़ें होता है कि बाल भाई, नागजी भाई, श्याम जी और बिहारी जी वहाँ पे इकट्ठे होते हैं। ये बीतक दूसरे बीतकों में लिखा हुआ है कि तीन जन जो इकट्ठे होते हैं तो वो बातें करते हैं। मिहिरराज जी क्या कर रहे हैं?
वो जब भी कोई सुंदर साथ आते हैं तो वो चर्चा सुनाते हैं। जब बिहारी जी आप हो तो वो आकर चर्चा आपसे क्यों नहीं सुनते? और जब भी आपको प्रश्न किया जाता है आप एक उत्तर देते हो, लेकिन वो मिहिरराज है जो दस दस उत्तर देता है। सिर्फ चर्चा वो नहीं सुना रहा है वो, लेकिन वो भीड़ भी इकट्ठा करता है, वो परमधाम की बात भी करता है। और आज तो हद हो गई कि वो क्या कर रहा है, धन इकट्ठा करके सुंदर साथ को अब वस्त्र भी देने लगा। तो इससे तो जो महत्ता बिहारी जी आपका अभी है वो घट जाएंगे, और सुंदर साथ जो आज बच्चे कुछ आपके पास आते हैं वो भी अब नहीं आएंगे। जब इस प्रकार से बातें लगाई जाती है तो बिहारी जी अब यही सोचते हैं कि किस प्रकार से ये बंद किया जाए। तब जाकर यहाँ पे अब चुगली लगाने की बात आती है।
इन बात की चुगली वजीर आगे गई।
तो इस समय में अब स्वयं बिहारी जी के कोई अपना है जो जाकर वहाँ पे चुगली लगाते हैं। वजीर है जो सुनता नहीं किसी के बात, सिर्फ इतना ही सोचता है कि मेरा धन हमारे कोष से जा रहा है। तो तुरंत जाकर मिहिरराज जी को अब नज़रबंद में रख दिया जाता है। उनके दो भाई हैं, उद्धव ठाकुर और श्यामल जी, उनको भी साथ साथ में अंदर रख दिया जाता है। और स्वयं किसी कारण बस वहाँ पे उस समय पे 1714 का वक्त चल रहा है, कुतुब खां की वहाँ पे लड़ाई करने का वो समय आ गया है, जिसके कारण उस समय जामनगर के राजा ने कर नहीं पहुंचाया था। इस कारण से उस वजीर को वहाँ जाना पड़ता है। तब वहाँ पे स्वयं मिहिरराज जी बंद है, ना उनके विषय में किसी ने सोचा, ना ये सोचा गया कि सही में इस बंदे ने गलत कार्य किया भी है या नहीं। तब जाकर वो उसी हफ्सा के जेल के अंदर बंद होते हैं।
लगे चर्चा करने वर्णन बानी स्वरूप।
तो वहाँ पे रहते हुए हफ्सा के जेल में वो क्या करते हैं? विरह नहीं ब्रह्मांड में बिना सुहागिन नार। जब तक जो कोई यदि चाहे कि मैं विरह करूं और विरह करते हुए मैं उस परमधाम की उस परमात्मा को पालूं, वो कभी संभव नहीं है। जो यदि सुहागिन है, उस परमधाम के सुहागिन आत्मा है, वही उस परमधाम के परमात्मा को रिझा सकती है और उसी के अंदर वो विरह और तड़प आ सकती है। आज मिहिरराज जी बिना गलती किए हुए भी आज उस हफ्सा के जेल में है, जिसको प्रबोधपुरी कहकर भी पुकारा जाता है।
प्रबोधपुरी इनको इसीलिए कहा गया है क्योंकि अब इस स्थान से क्या होने वाला है, कुछ प्रबोधने वाले हैं, जो वचन है वो प्रबोध होने वाला है, इसीलिए आज उस हबसा के जेल को प्रबोधपुरी कहा जाता है। आज स्वयं धामधनी की इच्छा से ये लीला हो रही है। मिहिरराज जी ने गलती क्या किया था? मिहिरराज जी ने क्यों वहां पे तड़पना पड़ा था? नौ साल तक क्यों Satguru से बिछोड़ होना पड़ा था? अनेकों चीजें जो मिहिरराज जी को हो रही है वो कहाँ तक पहुंचा रही है? देवचंद्र जी को जिस प्रकार से उनको अनेकों कक्ष देश में तथा नौतनपुरी में उनको कष्ट उठाना पड़ा, क्यों उठाना पड़ा? तो धामधनी कहते हैं, दुखते बिरह उपजे बिरह इश्क प्रेम, इश्क प्रेम जब आया तब नेहचे मिले। यदि मैं स्वयं ये दुख जो सिर्फ दिखता है लेकिन होता नहीं, यदि ये दुख नहीं देता तो विरह कहीं कभी भी उत्पन्न होने वाला नहीं था। और जब विरह ही नहीं होता तो किस प्रकार से प्रेम होता? और जब प्रेम होगा तभी तो धनी मिलते हैं। धनी तो ये कहते हैं कि जो दुख ना देऊं फूल पांखड़ी, लेकिन जिस प्रकार से आज दुख मिल रहा है, क्या वो सच में दुख है? धाम धनी और क्या कहते हैं? दुख ये जो दे रहे हैं वो क्या है? वो विरह का सुख है ये कह रहे हैं। और वो जो विरह का सुख है वो मुझे प्यारा है। इस प्रकार से जब धामधनी आगे बढ़ते हुए, यहाँ पे जो धामधनी कहने का जो तात्पर्य है वो श्री जी को है, जो मिहिरराज जी हैं। मिहिरराज जी आज इतना विरह करते हैं कि उनका जो सिर है, सिर पूर्णतया से ऐसा लगता है कि नारियल जैसा हो गया। ऐसा लगता है कि उनके जो अंदर का खून है वो सूख चुका। विरह के द्वारा वो आज अब पूर्णतया से वो क्या नहीं कर पाते। विरह न देवे उठने, विरह न देवे बैठने, उठने भी ना दे, लोटपोट भी ना कर सके, हुक हुक श्वास ले। तो जो विरह की अवस्था वहाँ पे चल रही है उस समय में ना तो बैठा जा सकता है ना उठा जा सकता है, कुछ भी हम नहीं कर सकते, सिर्फ कर सकते हैं तो क्या एक अंदर से आवाज़ जो श्वास लेने का तथा रोने का, रोने का जो यहाँ पे कहा गया है हुक हुक तरीका से। जब एक बच्चा किस प्रकार से रोता है आवाज़ निकालते हुए, लेकिन वो जब दिल में वो बात चुभ जाती है तब उसके आंखों से आंसू आना बंद हो जाता होगा, उसके मुंह से भी वो शोर निकलना बंद हो जाता है, लेकिन वो हुक की श्वास और जो आवाज़ है वो आता रहता है। तो उस प्रकार से आज स्वयं इंद्रावती की आत्मा वहाँ पे तड़प रही है। वो चाहती है कि धामधनी स्वयं आ जाए।
तब जाकर यहाँ पे अब क्या होता है,
कछु रास की रामते साथ की भी करो रोशन।
जो लीलाएं हो रही हैं, ये बात मैं तो कहूँ जो कहने की होए। ये जो बातें हैं जो कहने की है, और वो किसने किया है? स्वयं धामधनी ने मेरे ऊपर दया किया हुआ है, इसीलिए आज, आज स्वयं वो दर्शन देने के लिए आए। आज सुनो बानी सुहागिन दिया दिया दीदार जब, स्वयं धामधनी ने कह रहे हैं कि हे सुहागिनो, वो स्वयं धामधनी है जो मेरे दिल में आने के बाद अब वो जो अंधकार था वो क्या हो गया, वो स्वयं नष्ट हो चुका है। और परम धाम की जो सुख है, जो परम धाम की जो उजाला है, वो मेरे धाम हृदय में बैठ चुका है। तो जब वो धाम हृदय में बैठ जाता है तब जाकर जो मायावी फरामोशी है वो उड़ जाता है। हम पहले भी जानते हैं कि हम कहाँ से आए। हम उस परमधाम के सखियां हैं जो परमधाम के उस मूल मिलाव में बैठकर ये दुख की लीला को देख रहे हैं। इस दुख की लीला को देखते हुए हम ब्रज और रास की उस लीला को भी देख चुके हैं, लेकिन फिर भी इस ब्रह्मांड जो जागनी रास का ब्रह्मांड में हम आए, इस ब्रह्मांड में आने के बाद हमने ब्रज को भी याद नहीं किया, हमने रास को भी याद नहीं किया। और आज जो स्थिति हमें पैदा हुई है वो सिर्फ दुख निपटाने के लिए है। हम उस परमधाम के सखियों को याद नहीं कर पाए, हम उस परमधाम की परातम को याद नहीं कर पाए। आज मिहिरराज जी जो इंद्रावती की सखी हैं, उनको भी इस बारे में स्वयं धनी श्री देवचंद्र जी के द्वारा पता चला। अब जो दुख के कारण इतना प्रकाश हुआ, इस दुख को वो यही कहते हैं, दुख रे प्यारे मेरे प्राण को सो क्यों मैं छोड़ के और जाए। इस दुख को इसीलिए मैं प्यार करती हूँ, इसीलिए सब इंद्रावती के सखी यही चाहती है कि हर कोई जो सुंदर साथ है वो भी इस दुख को प्यार करे, तब जाकर इस दुख के बदौलत हमें वो धामधनी मिलने वाले। तब यहाँ पे यही चौपाई में कहा जा रहा है कि अनेकों अब जो वाणी उतरने वाली है, जो प्रबोधपुरी के विषय में कहा गया है, हमारे जो Tartam-Vani है जिसको Kulzam-Swaroop कहते हैं, वो क्या है? अनेकों बार प्रश्न किए गए हैं, Kulzam-Swaroop किसको कहते हैं? हम ये कहकर टाल देते हैं कि Kulzam-Swaroop हमारा Nijanand का ग्रंथ है, लेकिन क्या सिर्फ एक Nijanand का ही ग्रंथ रह जाता है?
Tartam-Vani उसको कहते हैं जो आत्मा को उस परमात्मा से जुड़ा है। Kulzam-Swaroop उसको कहते हैं जहाँ पे सिर्फ इस संसार की मुक्ति का कारण ना होकर परंतु उसमें स्वयं उस ब्रह्म आत्माओं की लीला है, वो राज्य का लीला है और वो श्यामा जी और सखियों की लीला है। तो इस प्रकार से जो ब्रह्मांड में कभी भी जो ज्ञान नहीं आया था वो ज्ञान हमारे Kulzam-Swaroop में है। जो त्रिगुण भी तड़पते हैं उस ज्ञान को पाने के लिए, स्वयं अक्षर ब्रह्म भी तड़पते हैं वो उस ज्ञान को पाने के लिए, वो ज्ञान आज उस Kulzam-Swaroop में हमारे पास साक्षात है। तो वो ज्ञान हम पढ़ रहे हैं, उसी ज्ञान का अवतरण आज हो रही है। धामधनी स्वयं यही कहते हैं कि किस प्रकार से जो ज्ञान ये है, अब थे आद अनाद की, ये जो ज्ञान आया हुआ है वो आदि में भी नहीं था, और जब ये ब्रह्मांड मिट जाएगा बाद की ब्रह्मांड में भी ये होने वाला नहीं है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ तुम्हें ये निज बुद्धि का ज्ञान मिला हुआ है, तुम्हें सिर्फ और सिर्फ इस जागृत बुद्धि का ज्ञान दिया हुआ है, और सिर्फ इसीलिए क्योंकि तुम्हारे पास वो निस्वत का धारा है, वो निस्वत का संबंध है। तो इसीलिए धामधनी यही कहते हैं कि ये ज्ञान तुम्हारी आत्माओं के लिए। तब आगे बढ़ते हैं।
रामत भई सब रास की, सुख पायो जो थे संग।
जो रामोतो की जो रास है वो अवतरित हो रही है, उसी समय में प्रबोधपुरी में उस धाम में अब वाणी के रूप में रास, प्रकाश और कलश की दो चौपाई और ऋतु उतरती है। वहाँ पे स्वयं धामधनी जिस प्रकार से लीला कर रहे हैं, श्यामल जी वहीं पे है। वही जो है जो अपने मिहिरराज जी को उस समय में गाली दिया था जब स्वयं देवचंद्र जी के पास वो ज्ञान लेने के लिए जा रहे थे, लेकिन आज उनको पश्चाताप होता है कि मैंने उस समय पे क्यों ऐसा गलती कर दिया। आज वो लीला देख रहे हैं स्वयं और चाहते हैं कि उनके प्रति वो समर्पित हो जाए। आज उनके अंदर से वो विश्वास आती है क्योंकि साक्षात वहाँ पे ब्रज और रास की लीला दिखाई पड़ रही है। उद्धव जी हैं जो उत्तम बाई की आत्मा है, वो क्या करती है, वो अब जो भी उनके पास है, अब जो वाणी उतर रही है उसको लिखना प्रारंभ कर देते हैं। और उसी प्रकार से जो वजीर के जो बीवी थी पत्नियां थीं वो आकर वहाँ पे देखने लगते हैं कि किस प्रकार से वहाँ पे लीलाएं चल रही हैं। तो वहाँ एक छेद से जब वो देखती है तो वो लीला का जो ब्रज और रास की लीला है उनको भी दिखाई देता है। तब उनको बहुत पश्चाताप होता है कि जो मेरे पति ने गलती किया है ये क्यों कर दिया। यदि इसी प्रकार से ये गलती करते गए तो जो हमारे राज्य है, जो हमारा सत्ता है, वो छूट सकता है। तो इसलिए वो डर जाती हैं। और क्या होता है,
फेर उहाँ से उतार के ले पुस्तक चढ़ाए तिन से।
तो इस प्रकार से जब उद्धव जी उस पुस्तक को चढ़ाते हैं, अब वहाँ जो सुंदर साथ के लिए जो उतर रहा है, स्वयं धामधनी इस लीला को कर रहे हैं और स्वयं अपनी परातम को जगाने के लिए अब वो हुक्म देते हैं किसको, स्वयं इंद्रावती के सखी को, कि वो यही कहते हैं कि ये जो मैंने वाणी दिया हुआ है वो किसके लिए है, स्वयं आत्मा के लिए। सुख देने सबन को हुक्म होते हैं। अब यहाँ पे किसको सुख देने के लिए, ये स्वयं अपने सुंदर साथ को स्वयं इंद्रावती के सखी अब जाकर सुख दे सके, इसीलिए ये जो वाणी है वो उतर रही है। वरना सिर्फ यदि मिहिरराज जी को ही मिलना था तो हफ्से के जेल में उन्होंने वो दर्शन पा लिया था, लेकिन आज Tartam-Vani क्यों उतरी? बस इसीलिए क्योंकि उस समय में जो ब्रह्म आत्माएं नहीं जग पाई उस समय में इसीलिए वो Tartam-Vani उतारी गई, क्योंकि आज स्वयं उनके किसके वाणी है, स्वयं ये वाणी वो अक्षरातीत की है जो आवेश शक्ति के द्वारा स्वयं मिहिरराज जी के तन के अंदर बैठ के उन्होंने अब उस मुखारविंद से कहने का ताकत दिखाया, और तब जाकर उद्धव जी के पास वह हाथों में कुछ मसी मिलती है और वो लिखते हैं। तब जाकर वो मेहनत के द्वारा आज Tartam-Vani मिला हो। चौदह ग्रंथ है हमारे पूर्ण Tartam-Vani में, वो सिर्फ हफ्सा के जेल में ही नहीं बल्कि पन्ना धाम तक भी जाकर वो उतरा है। तारतम के तारतम जो हम कहते हैं वो पन्ना धाम में ही उतरा है। और जितने भी जो जगहें हैं, जैसे अनूप शहर हो गया, सूरत है, चित्रकूट का जो रम्य वन है, जो राजा वह स्वयं Prannath जी को ले जाते हैं, तो उस जगह पे जा जाकर स्वयं धाम धनी ने वाणी का अवतरण किया। और जो किरंतन है उनका भाव तो हर जगह पे हर परिस्थिति में थोड़ा थोड़ा करते उतरते ही जाता है।
तो हमें यह पता होना चाहिए कि किस प्रकार और किस दुख में स्वयं Prannath जी इस प्रकार से हमारे लिए यहाँ आए और किस प्रकार से धामधनी ने इस Tartam-Vani को हमारे सुंदर साथ के लिए मिहिरराज जी को इतना कष्ट देकर, धनी श्री देवचंद्र जी को इतना कष्ट देकर, तब जाकर चौथा और पांचवें दिन में इतना दुख दिखाने के बाद उनको ये ज्ञान दिया। आज हम ये इच्छा ना करें कि हमें जल्दी से धामधनी का दर्शन, हम ये इच्छा ना करें कि हम भी इसी प्रकार से मिहिराज जी के जैसे ही हमारा मान हो। हम सिर्फ इतना चाहें कि जिस प्रकार से धनी श्री देवचंद्र जी और स्वयं मिहिराज जी ने दुख अपनाया था, हम भी उस दुख को अपना सकें, तब जाकर हो सकता है हम भी उस स्थिति तक पहुंच सकें। तो इसीलिए आज अब जो अवतरण हुआ है वो होने के बाद अब उस सखी को क्या चाहिए जिसको सब कुछ मिल गया, उस आत्मा को अब कुछ नहीं चाहिए, बस वो स्वयं धामधनी के उस स्वरूप में मगन है और वो आगे बढ़ते हुए क्या करती है।
तब अंदर कहिया महल में, क्यों ऐसा जुलम किया मेराज पर।
तब जाकर जो वजीर की पत्नियां हैं अब वो क्या कहती हैं, जब वजीर एक साल के बाद आते हैं, एक साल के बाद आने के बाद अब वो पत्नियां कहती हैं कि उन साधु पे आपने जुल्म क्यों किया, क्या आपको ये नहीं करना चाहिए था कि आप उनके बही खाता को पहले जांच करते तब जाकर उनको नज़रबंद पर करते हैं। लेकिन हमने ये देखा है कि वो कोई अपराधी नहीं है, वो स्वयं एक साधुजन है जिसके अंदर से लीला हो रही थी। तब जाकर उनके दबाव में आकर अब वजीर यही करते हैं कि उनको सम-, सम्मान से अब उनसे विदा लिया जाता है। जब विदा दिया जाता है अब मिहिरराज जी खुश होते हुए, अब वो मिहिरराज जी है या नहीं जिसके अंदर स्वयं धामधनी पधार चुके हैं, अब जाकर हम उनको क्या कहते हैं, स्वयं Prannath जी हम कहते हैं, स्वयं श्री जी उनको कहते हैं, स्वयं धामधनी उनको पुकारते हैं। अब से हम उनको मिहिरराज जी नहीं कहते। तो अब स्वयं Prannath जी वहाँ पे जा रहे हैं और बिहारी जी से अपनी आत्मा से खुश होकर कह रहे हैं कि स्वयं धामधनी ने मुझे साक्षात दर्शन दिया और आज हमें रास, प्रकाश और खतृतु के रूप में उन्होंने वाणी दिया है, जिसके कारण से हम जागनी कर सकते हैं, हम दूर दूर तक जा सकते हैं और जो हमारी आत्मा आई हुई है उनको जगा सकते हैं।
अब बिहारी जी यही कहते हैं कि तुम्हें जेल जाने के बाद ये सोच कैसे आ गया। धनी श्री देवचंद्र जी हैं जो एक ही जगह पे नौतनपुरी रहकर ही अपने आत्माओं को जगाया। उन्होंने ना कभी किताब लिखा, ना उन्होंने कभी ये सोचा कि मैं यहाँ से कहीं जाऊं, लेकिन तुम जो विरह तुमने किया, ये तुम्हें ढोंग करते हो, मैं तो यहीं पे था और तुम्हारे जो विरह है उससे क्या हो रहा था, जो मैं स्वयं राज्य हूं वो क्या हो जल रहा था, मैं तुम्हारे विरह पे तड़प रहा था। तो तुम्हें इतना विरह नहीं करना चाहिए था क्योंकि मैं तो इतना नजदीक था। तब जाकर बिहारी जी स्वयं को राज्य कह देते। वहाँ पे अब बिहारी जी जब सतऋतु का जो ग्रंथ खोलते हैं तो वहाँ पे उनको मिलता है प्रमाण के रूप में कि स्वयं अब मिहिरराज जी को ही क्या मिला हुआ है, स्वयं उनको ही धामधनी मिले हुए हैं और किसी को भी धामधनी नहीं मिले। तब वो क्या होता है यहाँ पे बताते हैं।
इत बिहारी जी चमके सुन खटरुति के सुकन।
तो खट्रितु के वो वाणी को सुनकर वो चमक जाते हैं, अर्थात वो अब दंग रह जाते हैं कि ये वाणी किस प्रकार से कह रहे हैं कि स्वयं सिर्फ इनको ही मिला हुआ है राज्य। यदि सिर्फ सुंदर साथ को ये वाणी इतना पता चल जाए तो जो सिर आज झुकाते हैं वो नहीं झुकाएंगे, जो दान आ रहा है वो दान नहीं आएगा, और जो मेरा सम्मान करता है वो कौन करेगा। तो इसीलिए वो अब क्रोधित होते हैं और यही कहते हैं कि तुम जो कविता लिखना जान गए हो, अब ये कविता लिखना छोड़ दो, तुम इस किताब को मेरे पास ही रखो और इसका कोई प्रचार करने की जरूरत नहीं। जो सुंदर साथ ये देख रहे थे कि उनके चेहरे पे जो नूर झलक रहा था, जो आभा आ रही थी, सबको लग रहा था कि अब स्वयं धामधनी हमें कुछ कहेंगे, उस वाणी के द्वारा हमें जगाएंगे, लेकिन आज वो उनसे वंचित हो जाते। तो इसीलिए अब वहाँ पे वो वाणी प्रसार में नहीं आ पाती। अब वहाँ पे आगे जाते हुए धामधनी फिर से कहीं जाते हैं।
यहाँ से फारग भये सोलोत्तरे के साल।
तो 1716 की बात है। अब जाकर धामधनी यही सोचते हैं कि यदि मैं यहीं पे रहा तो कभी भी मेरे सुंदर साथ की जागनी नहीं हो सकता, और जो ग्रंथ द्वारा आया है स्वयं धामधनी के द्वारा ये प्रसारित हुआ है, यदि वो सिर्फ एक कूड़े के दान पे रह जाए, यदि सिर्फ एक कपड़े के चादर पे ढका जा रहा है, वो ऐसी तरह से रह जाए तो कभी भी वाणी का प्रसार नहीं हो सकता। इसीलिए अब बिहारी जी से आग्रह किया जाता है कि वो किताब उनको दिया जाए। तब जाकर स्वयं धामधनी उस ग्रंथ को लेते हैं। अब जाकर वो जूनागढ़ के लिए प्रस्थान करते हैं। जूनागढ़ के उस रास्ते पे जाते समय एक घटना होती है, वहाँ पे तेज कुंवर जी वहाँ मिल जाते हैं। ऐसे कहने में यह आता है कि कई लोग कहते हैं कि जब बिहारी जी स्वयं धामधनी के उस सत्ता के गद्दी पर बैठते हैं तो अहमता में इतना बढ़ जाते हैं कि अपने सुंदर साथ को वो गिनते तक नहीं। एक दिन की बात है कि जो सुंदर साथ तकलीफ में है, जो कृषक है, वो चाहता है कि मैं एक ही बार आके चर्चा सुनूं, लेकिन वो बिहारी जी हैं, उनको पता है कि कृषक के पास इतना पैसा नहीं होता, उनको तो पैसा से लेना देन था, तो इसीलिए वो कह देते हैं कि तुम्हें एक बार भी आने की ज़रूरत नहीं है। तब जाकर वो जो सुंदर साथ थे वो सात दिन तक भूखे रहते हैं, प्यासे रहते हैं और बाहर उस दरवाजे पे कहीं बिहारी जी आए और मुझे मना ले, इस प्रकार से सोचते हैं। लेकिन बिहारी जी हैं जिनका हृदय इतना कठोर हो चुका है कि वो देखते नहीं। अब वो सुंदर साथ फूलबाई जी के वहाँ जाते हैं। वहाँ फूलबाई जो परमधाम की अमलावती की आत्मा है, वो अब अपने सुंदर साथ को भोजन कराते हैं। बिहारी जी को ये पता चलता है और बिहारी जी यही कहते हैं, अब फूलबाई को इस समाज से निकाल देना, मिहिरराज जी को भी अब दरवाजे से आने मत देना। तब जाकर जब मिहिरराज जी स्वयं आते हैं, उस समय मिहिरराज जी को दरवाजे में ही रोक दिया जाता है। तब मिहिरराज जी यही पूछते हैं कि क्या हुआ, तब वृत्तांत बताया जाता है और उनको ये कह दिया जाता है कि या तो पत्नी को या तो मुझे चुनो। तब जाकर अब स्वयं मिहिरराज जी है जो धर्म के पथ को चुनेंगे। तो इसीलिए बिहारी जी के वहाँ पे वो रहते हैं और छः महीने तक वो घर नहीं जाते हैं। उनको ये पता चलता है कि फूलबाई जी ने अपने देह का त्याग कर लिया है, क्योंकि उनको भी ये पता चल चुका था कि मिहिरराज जी अब आने वाले नहीं। तो इसीलिए सिर्फ वो इतना इच्छा करते हैं कि अंतिम समय पे जो दाह संस्कार हो जाए तो मेरे राख पे मिहिरराज जी अपना चरण कमल रखते हैं। तब स्वयं मिहिरराज जी वहाँ जाकर चरण कमल रखते हैं और ये कहा जाता है कि उनकी इच्छा पूर्ण हो जाती है। जब यही बात अब जूनागढ़ की ओर प्रस्थान हो रहे हैं, उस समय पे अब एक कन्या आती है जो शादी करने के लिए अपने पिता से मना कर रही है। लेकिन उसी समय पे जब मिहिरराज जी अर्थात स्वयं Prannath जी को देख लेते हैं, अब अपना जो घूंघट है उससे अपना चेहरा ढक लेते हैं।
पिताजी बीर, बिरजी भाई जी वहाँ पे अब क्या करते हैं, वो ये सोचते हैं जो कन्या मुझे ये कहती थी कि शादी नहीं करना, आज वो क्यों अपना चेहरा को ढक रही है। यहाँ पे सोचने के विषय है। 1712 के बाद ही स्वयं बिहारी जी ने वहाँ पे गद्दी पे अपना सत्ता जमाया था। आज 1716 हुआ है। 1716 अर्थात यदि जो परमधाम की आत्मा अब यदि दूसरे जन्म लेती है तो क्या अब तेज कुंवरी जी का उम्र कितना हुआ होगा? 4 साल। हम ये सोचते हैं, लेकिन हमें ये पहले से ही पता है कि ब्रज के उस दिनों में जब हम आए थे उस समय में भी हमने गोपियों के रूप में तन धारण किया था, ना कि हमने जन्म लिया था। उसी प्रकार से आज वो जो कन्या है तेज कुंवरी जी, वो क्या है, शादी करने के लायक हो चुकी है। शादी वही कर सकती है जो बच्चा, बच्चा को जन्म दे। और बच्चा उस समय की बात है जो 16 साल की लड़की होती थी उसी को हम क्या कहते थे, शादी की लायक कहते थे। तो इस प्रकार से हम इतना जान सकते हैं कि वो तो 16 साल की थी या तो 16 साल से बड़ी उम्र की थी। तो उस प्रकार से उनके अंदर अमलावती जी की आत्मा प्रवेश कर गई थी, जिसके कारण उनको ये पता चला कि स्वयं मिहिरराज जी के अंदर धामधनी बैठे हुए हैं और वही मेरे पूर्व जन्म के पति हैं। तो जब उनके पिताजी को कहा जाता है तब जाकर अब दोनों का मिलन होता है और वो लोग साथ में अब जूनागढ़ के लिए प्रस्थान करते हैं।
हरजी व्यास एक ब्रह्मांड ब्राह्मण रहे तिनका चाकर सोए।
तो जूनागढ़ की वो बात है जो हरजी व्यास वहाँ पे मिल जाते हैं। वहाँ कांजी भाई भी साथ में हैं, कांजी भाई भी उनके चर्चा सुन रहे हैं। कांजी भाई हरजी व्यास जी के वहाँ पे काम करते हैं और सेवा करते हैं। स्वयं धामधनी वहाँ पे उस जूनागढ़ के उस क्षेत्र में 2 साल तक लीला करते हैं। और हरजी व्यास जी कौन है? व्यास जो शब्द जुड़ा हुआ है इसी से ही हम जान सकते हैं कि वो एक विद्वान है और वो विद्वान किस प्रकार से अपनी बात कहता है, जिसके कारण धामधनी उनसे जुड़ते हैं। यहाँ कहते हैं,
जब वह दुखी पड़ा भोम उतरा सोए।
तब जाकर जो हरजी व्यास जी हैं वो उस समय में अपने जो श्वास है उनका समाप्त होने वाला है, जो शरीर है वो कमजोर हो चुका है। अब जो हरजी व्यास जो भागवत के इतना प्रकांड विद्वान थे, उनके अपने जो आफन थे वो यही सोचते हैं कि किस प्रकार से इनको अच्छे ऊंची स्थिति में पहुंचाया जाए, तब जाकर मरण स्थिति पे वो दान देने के लिए जो भी कपड़े और लत्ते हैं वो लाते हैं और उनके हाथों के द्वारा स्पर्श कराया जाता है, जिसके कारण वो दूसरे को दान दे सके और उस दान के बदौलत वो स्वर्ग को प्राप्त कर सके। तो इस प्रकार से जब हरजी व्यास जी ये देखते हैं तब वो यही कहते हैं कि क्या तुमने ये सोचा है कि मैं स्वर्ग जाना चाहता हूँ? तुम्हें ये लगता है कि क्या मैं इस ब्रह्मांड का हूँ? मैं इस ब्रह्मांड का नहीं हूँ और मुझे इस संसार में फंसे नहीं रहना। जो पाप और जो पुण्य हम कमाते हैं वो क्या है? जो दान देते हैं और जो दान लेते हैं वो क्या है? वो सिर्फ एक क्षेत्र है पुण्य और पाप का। पाप जो जिस प्रकार से ये कह सकते हैं, एक स्वर्ग है जो क्या है, एक क्षेत्र है, जैसे एक अमेरिका है जो घू-, सब लोग घूमना जाना चाहते हैं। अब आज भारत में क्या है, ये कर्म क्षेत्र है जहाँ पे हम पैसा कमाते हैं काम करके। काम करने के बाद हो सकता है आपके बैंक बैलेंस ज़्यादा हो, आपके बैंक बैलेंस कम हो। जितना बैंक बैलेंस होगा उसी प्रकार से आप अमेरिका में जा सकोगे। उस समय पे अमेरिका जाने के बाद आपका जितना पैसा है वो क्या हो जाएगा, वहाँ पे प्रयोग होगा। खर्च होने के बाद आपको जब वीज़ा नहीं होगी तो क्या कर दिया जाए, स्वयं आपको अब उस प्लेन में बिठा के फिर से इसी लोक पे लाया जाएगा और छोड़ दिया जाएगा कि पैसा कमाओ। उसी प्रकार से जो पाप और पुण्य का धारा चला हुआ है, स्वर्ग जाने का, वैकुंठ जाने का, सिर्फ इतना है कि वहां तक हम जा सकते हैं। लेकिन जब तक पाप और पुण्य का खेल है, पुण्य नहीं है तो हम फिर से इसी मृत्यु लोक में आना पड़ेगा और फिर से दुख भोगना ही पड़ेगा। लेकिन हरजी व्यास ये सब कुछ जानते हैं, इसलिए वो रोते हैं। वो ये कहते हैं कि मैं अब जो मरने वाला हूँ वो ये दाग रखकर मर रहा हूँ कि जो मैंने कहा था, जो मैंने हाँ कहा था, वो कोई भी इसने हिम्मत नहीं किया कि उसको ना कहे, और यदि जो मैंने ना कह दिया कोई भी हिम्मत नहीं कर पाया कि उसको हाँ कहे। तो इसीलिए वो अब क्या करते हैं, वो यही सोचकर दिन रात बिताते हैं।
यूं करते कांजी ने यह बात श्री जी आगे करी।
तो इस प्रकार से अब स्वयं कांजी भाई वो सब कुछ देख रहे हैं लीला। अब वो चाहते हैं कि कहीं ये जो हरजी व्यास है ये ब्रह्म आत्मा तो नहीं है जो इस प्रकार की बात कह रही है, हो सकता है इनके अंदर परमधाम की आत्मा। इसीलिए वो चाहते हैं कि स्वयं ये भी जागृत हो जाए। अब स्वयं Prannath जी के पास जाते हैं, उनको ये कह दिया जाता है कि आप उस हरजी व्यास जी के पास जाइए और उनको जागृत कीजिए। तब धामधनी यही कहते हैं कि उनका सेवा कीजिए और सेवा करते हुए आप उनको ठीक कर दीजिए, तब जाकर मैं आकर उनको ज्ञान की बातें करूंगा। अब जाकर यहाँ पे ये लीला चलती है कि स्वयं कांजी भाई वहाँ पे साग और सब्जियाँ तोड़ते हैं, अच्छे अच्छे पकवान बनाने के बाद उनको सेवा किया जाता है। हरजी व्यास जी ये देखते हैं और यही कहते हैं कि तुम्हें इस सेवा के बदौलत क्या चाहिए। एक बार नहीं पूछते, दो तीन बार पूछने के बाद जब वो ठीक हो जाते हैं तब जाकर अब वो इच्छा व्यक्त करते हैं कि स्वयं आप एक महात्मा जी हैं और उनको आप ज्ञान की चर्चा सुनाएं। तब जाकर हरजी व्यास जी अत्यंत खुश होते हैं। वो यही सोचते हैं आज के इस संसार में जहाँ पे हर कोई सेवा के बदौलत धन चाहता है, सेवा के बदौलत वो सत्ता चाहता है, लेकिन कांजी भाई है जो परम धाम की आत्मा है, वो चाह रही है कि स्वयं वो ज्ञान दे जो मैं चाहता हूँ। इसीलिए वो कहते हैं कि चलो उस महात्मा को लाओ और मैं उस ज्ञान को सुनाने के लिए तैयार हूँ। तब जाकर धामधनी को वहाँ पे बुलाया जाता है, उनको रखा जाता है। दो महीने तक जब वो चर्चा सुनते हैं, अब वो ध्यान पूर्वक वो सुन रहे हैं। शास्त्र कहती है श्रद्धा लभ्यते ज्ञानम, श्रद्धा के द्वारा ही हम क्या पा सकते हैं, ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन श्रद्धा किसको कहते हैं? अंधश्रद्धा को श्रद्धा कभी नहीं कह सकते। जो एक महात्मा ने मंच में बैठकर कह दिया और वो सुनने के बाद आपने मान लिया, ये कभी नहीं होना चाहिए। श्रद्धा का मतलब ये है कि श्रद्धा जो दो शब्द से बना हुआ है, श्रद्ध और धा। श्रद्ध का अर्थ है सत्य और धा का अर्थ है धारण करना। जो सत्य को धारण करता है उसको श्रद्धा कहते हैं। तो इस प्रकार से यदि हम श्रद्धा करेंगे तो ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। तो इसीलिए वहाँ पे स्वयं धामधनी बैठकर वहाँ पे सुन रहे हैं। क्या अक्षरातीत को किसी का ज्ञान सुनने की आवश्यकता है?
नहीं है तो क्यों यहाँ पे बैठा जा रहा है? सिर्फ इसीलिए क्योंकि वो सिखापन देते हैं। जो वृक्ष पे ज़्यादा फल लगा है वो क्या होता है? वो झुकता है और वहाँ पे वो धामधनी है स्वयं बैठे हुए नीचे, मंच के नीचे बैठकर, और वो जो हरजी व्यास जी है मंच के ऊपर बैठकर चर्चा सुनाते हैं। फिर भी दो महीने तक सुनते हैं। आज हमें भी ऐसा ही करना चाहिए। यदि समाज में हम जाते हैं किसी परभाई के पास तो हमें जाना चाहिए, उसके मंच के जो भी बातें हैं वो सुनना चाहिए। और बाद में जिस प्रकार से धामधनी दो महीने के बाद प्रश्न करते हैं कि किस प्रकार से Adi-Narayan के विषय में, किस प्रकार से वो मोहक वहाँ पे जो महल आया हुआ है उसके विषय में, तो इस प्रकार से जो प्रश्न बाद में किया जाएगा वो चीज़ें हमें भी सुंदर साथ के समक्ष जाकर, अर्थात जो परभाई सुंदर साथ हैं उनके पास जाकर हमें भी वो मौका मिले, जब हमें प्रश्न करने का वो वातावरण मिलने के बाद हम भी प्रश्न करें और झुक के और आदरपूर्वक जब हम भी उनके बातों को कहेंगे और सुनेंगे, तब बिल्कुल वो भी धामधनी जिस प्रकार से हरजी व्यास जी को अपने चरण कमल पे ला पाए, उसी प्रकार से हम भी स्वयं हमारी जो आत्माएं हैं उनको धनी के चरण कमल तक ला सकते हैं। और धनी की आज्ञा भी इसी प्रकार से। तो इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं।
एक हीरे का मंदिर ताको बड़ो विस्तार।
तो यहाँ पे वर्णन आया हुआ है हीरे का मंदिर। तो वहाँ ऐसे कहा जाता है कि अनेकों योंजन के बराबर वो हीरे का मंदिर है। और स्वयं वहाँ पे धामधनी अब उठ के पूछते हैं कि वो हीरे का मंदिर किसको कहा जाता है और वहाँ पे कौन रहता है, वो कौन सी स्थान है जो आप नहीं बता पा रहे। वो यही कहते हैं कि हमें बताने के प्रयास कीजिए, क्योंकि हम तो अज्ञानी हैं, हमें तो शास्त्र का कोई ज्ञान नहीं। जब स्वयं Prannath जी इस प्रकार से कहते हैं तो अब वो यही कहते हैं कि अक्षर ब्रह्म का वो स्थान है। फिर से अब धामधनी फिर से आग्रह करते हैं, मुझे लगता है आप कुछ छिपा रहे हैं, मुझे ये लगता है कि जो गुह्य जो ज्ञान है वो हमको आप बताना नहीं चाहते हैं, आपको आग्रह करते हैं कि वो ज्ञान बताएं। तब फिर से वो हरजी व्यास जी कहते हैं नहीं नहीं, वो Adi-Narayan का स्थान है। अब वहाँ पे जो बात विपरीत आ गए, वहाँ पे धामधनी इस प्रकार से देखते हैं कि ये कौन सी बात कर रहे हैं। फिर से वो आग्रह करते हैं तो वहाँ पे अब क्या कहा जाता है,
ए ऊपर तले माहे बाहिर के ए ब्रह्मांड तीत।
तब स्वयं हरजी व्यास जी क्रोधित होते हैं और वो कहते हैं जिसने ये ग्रंथ लिखा है वो अच्छा व्यक्ति नहीं होगा, इसलिए उसने आज दिन तक उत्तर ही नहीं लिखा, और जिसने उत्तर ही नहीं लिखा मैं किस प्रकार से तुम्हें बता सकता। तो इस प्रकार से वहां पे धामधनी को ये उत्तर मिलता है। कांजी भाई जी यही कहते हैं कि इनको अब अक्षर की बात पूछे, अक्षरातीत के बात पूछे, लेकिन धामधनी जोश में आ जाते हैं और उनको धक्का देते हैं। जिसको क्षर ब्रह्मांड के ही बात का पता नहीं, वो अक्षरातीत के विषय में सोचने का कोई लायक नहीं हो सकता। धामधनी यही कहते हैं, गम छाया की भी ना पड़ी। जिसको इस दुनिया की जो छाया पड़ा हुआ है उसका तक पता नहीं, तो क्यों इस दुनिया से परे की जो पेड़ से भी परे की चीज है वो कैसे प्राप्त कर सकता है। कहने का तात्पर्य ये है, ये जो ब्रह्मांड है वो किस प्रकार से बना है। इत अक्षर को बिलस्यो मन, पांच तत्व चौदह भवन, यामे महाविष्णु मन, मन थे त्रिगुण, ताथे थिरचर सब उत्पन्न। इस प्रकार से कह दिया गया कि जो अव्याकृत में सुमंगला पुरुष उस महाकारण में स्थित है, उसका प्रतिबिंब कहाँ पे आ रही है? उसका प्रतिबिंब उस स्थूल पे आ रही है जिसको प्रणव ब्रह्म कहा जाता है, रोधिनी शक्ति कही जाती है। शिव और शक्ति के मिलन के द्वारा प्रकृति का प्रारंभ होता है। हाँ, उस स्थान से जब स्वप्न दिखाई देता है तब जाकर Adi-Narayan की सृष्टि होती है। और उस Adi-Narayan जब ये देखता है कि मैं अकेला हूँ, तब अब वो कहता है कि एको हम बहु श्याम, तब जाकर ये सृष्टि का विस्तार होती है। तो वही चीज आज वो समझाना चाहते थे लेकिन समझा नहीं पाए। हरजी व्यास को ये चीज का ज्ञान नहीं है। तो इस प्रकार से ये ज्ञान जो परे का है वो तारतम्य ज्ञान के बदौलत हमें पता चला है। और स्वयं धामधनी भी जब ये बातें कर देते हैं तब जाकर हरजी व्यास जी चकित हो जाते हैं। वो यही सोचते हैं कि ये जो बात कह रहे हैं ये क्षर से परे का है, और मैं भी चाहता था कि मैं अक्षरा से परे की चीज को पालूं। तब जाकर धामधनी कहते हैं,
यह तो क्षर में थका सुध नहीं अक्षर।
तब धामधनी यही कह रहे थे कि ये क्षर में ही थक गया है तो मैं अक्षर और अक्षरातीत का बात क्यों करूं।
अब स्वयं हरजी व्यास जी यह कहते हैं कि अब वो चरण कमल पे झुकने के लिए तैयार हैं, वो अपने शस्त्र को रखने के लिए तैयार हैं। अब धामधनी ये दोहराते हैं कि तू याद कर, मृत्यु के समय में तूने क्या कहा था, तूने जो हाँ कहा था उसको ना कहने वाला तूने कहा था कि नहीं है, और जो ना कहा था वो हाँ कहने वाला नहीं है। लेकिन आज मैं आया हूँ और तुझे गलत सिद्ध करके मैंने दिखा दिया है, और तुझे ये ज्ञान देने के लिए भी आया हूँ कि मुझे स्वयं धामधनी ने भेजा और तेरी आत्म जागृत करने के लिए मैं यहाँ आया हूँ। तब जाकर हरजी व्यास जी उनके चरण कमल को पकड़ते हैं और उनसे ज्ञान लेते हैं। अब जूनागढ़ का जो ये प्रसंग है यहाँ पे समाप्त हो जाता है। कुतुब खां जामनगर पे फिर से आक्रमण करने वाला है। स्वयं धामधनी अब अंदर से Prannath जी स्वयं मिहिरराज जी को अब ये कहते हैं कि तुम्हें जामनगर पर जाना चाहिए तथा अपने सुंदर साथ को बचाना चाहिए। तो उस प्रेरणा के द्वारा स्वयं अब धामधनी वहाँ से चलते हैं और वहाँ से जाकर अब वजीर का कार्य फिर से वो संभालने लगते हैं। जब उस कार्य को संभालते हैं तब लगभग कुतुब खां को देने के लिए वहाँ पे तीन साल तक जो पैसा इकट्ठा किया गया था वो भी कम पड़ जाती है। अब वो पैसा कम होने के कारण स्वयं धामधनी को उस कारागार पे रखा जाता है और कारागार में रखने से उनका मृत्यु का दिन निश्चित कर दिया जाता है। लेकिन वो परम धाम की आत्मा है, वो परम धाम की परमात्मा है, स्वयं उस मिहिरराज जी के तन के अंदर लीला कर रही है। अब वो किसे मृत्यु का वो कांड दिखा सकता है, लेकिन स्वयं यहाँ पे एक लीला चलती है, माया छे अति बलवंती जो अपने छे मूलधन थके। स्वयं कांजी भाई जी हैं, अब तेजकुरी जी से आज्ञा मांगते हैं और कपड़े लाकर स्वयं धामधनी को उस कारागार से निकाल देते हैं। माया किस प्रकार से अपना बल दिखा रहे हैं, धामधनी किस प्रकार से यहाँ लीला दिखा रहे हैं, तथा अब जाकर स्वयं धामधनी को कारागार से निकालने के बाद धामधनी अब दीप बंदर की ओर जाते हैं और स्वयं कांजी भाई को जब मृत्यु के लिए और निधन के लिए निकाला जाता है तब वो ये कहकर अब उनको डरा रहे हैं कि अब के समय पे जो अंतिम समय होगा और न्याय का दिन होगा, जो तू कार्य करने जा रहा है, जो सुल्तान है, जो बादशाह है और जो वहाँ पे हाकिम बैठे हुए हैं, वो डर जाते हैं। न्याय के दिन के उस कठोर वचन के द्वारा आज उनको ये लग रहा है कि ये जो बंदा है वो कौन है, स्वयं उस अल्लाह ताला का मोमिन होगा। इसीलिए अब जिस प्रकार के कांजी भाई का रूप था वो देखने के बाद उनको वहाँ से वर्जित कर दिया जाता है, अर्थात उनका जो मृत्यु का वो कांड था उसको निकाला जाता है उनसे। तब जाकर धामधनी उनको भी बचा लेते हैं। अब जो लीला आगे बढ़ेगी वो स्वयं दीप बंधन में किस प्रकार से लीला होगी वो कल की जो चर्चा है उसमें बताया जाएगा। तो इस प्रकार से धामधनी ने अपने जो वाणी है अपने प्रियतम के लिए दिया गया है, जो निस्बत से जो संबंध रखते हैं और जो परमधाम से संबंध रखते हैं, उनको ये पहले से ही बताया गया है कि जो सुहागिन है वो कभी भी इस वाणी को त्यागेगी नहीं, वो कभी भी इस वाणी को छोड़ेगी नहीं है और इस पथ पर आगे बढ़ते ही जाएगी। तो इस प्रकार से अब हमें भी सुंदर साथ होने के नाते अब मिहिरराज जी के जिस पथ पे स्वयं देवचंद्र जी जिस पथ पे चले थे उस पर चलते हुए अब धामधनी के हृदय पे हमें भी बसना चाहिए और स्वयं अपने हृदय में भी स्वयं धामधनी को बिठाना चाहिए। यही कहते हुए आज का जो वाणी है यहाँ विराम करते हैं और चौपाई आप दोहराएंगे।
हुई चर्चा इन समय,
हुई चर्चा इन समय,
श्री देवचंद्र जी सो लेके,
श्री देवचंद्र जी सो लेखे,
साथ की खबर पूछते,
साथ की खबर पूछते,
एते दिन दीप में रहे,
एते दिन दीप में रहे,
एते दिन दीप में रहे।
एते दिन दीप में रहे। बोले Shri-Prannath.
बोले श्री Prannath प्यारे की जय।